हाय डियर फ्रेंड, आप सभी देख रहे हैं hydraulics और hydraulics में चैप्टर नंबर फाइव hydrodynamics देख रहे हैं, जिसमें VENTURIMETER से रिलेटेड ये क्वेश्चंस हैं। सबसे पहले तो हम क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे कि ताकि हमें आसानी से समझ में आ सके, ठीक है। फिर उसके अकॉर्डिंग हम जो भी फाइंड आउट करना है वो चीज़ें हम आपको आसानी तरीके से समझाएंगे, ठीक है। तो VENTURIMETER with thirty centimetre diameter diameter at the inlet and twenty centimetre throat, तो दे दिया है यहाँ पे, तो डायमीटर लिखा है, लेकिन अगर VENTURIMETER, VENTURIMETER जब भी बोले तो ठीक है, मैं इस प्रकार से ही एडजस्ट कर दूंगा, ठीक है। तो ये चीज़ें थोड़ा ध्यान में रखेंगे। तो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, डायरेक्ट पहला जो बड़ा वाला, अ, अ, लेंथ लिखा हो डी वन हो जाता है, तो डायमीटर यहाँ पे लिख लेंगे। सबसे पहले क्या आ जाएगा आपका डी वन, और इसके पहले कई सारे न्यूमेरिकल कर चुके हैं तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि डायमीटर अगर लिखे तो उसका एरिया भी साइड में निकाल ही लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर डी वन कितना दिया है, थर्टी सेंटीमीटर दिया है। थर्टी सेंटीमीटर मतलब जीरो पॉइंट थ्री मीटर हो जाएगा। यहाँ पे उसका एरिया निकाल लेता हूँ, ए वन क्या हो जाएगा पाई बाई फोर, और यहाँ पर डायरेक्ट मैं उसकी मीटर में लिख रहा हूँ जीरो पॉइंट थ्री जीरो कर देंगे तो आपकी वैल्यू आ जाएगी। इसके पहले भी हमने ये किया था, जीरो पॉइंट, जब pi by four into zero point three zero का स्क्वायर करोगे तो आपकी वैल्यू कितनी आ जाती है, जीरो पॉइंट, कैलसी में कर लेते हैं, मैं भी ऑपरेट कर लेता हूँ। आपकी वैल्यू जो दिया है, पहले तो पॉइंट थ्री जीरो का स्क्वायर करेंगे, फिर मल्टीप्लिकेशन शिफ्ट और ई एक्स पी दबाओगे तो पाई आ जाएगा, पाई आ गया, इक्वल कर दीजिए, फिर डिवाइड बाई फोर कर लीजिए, आपकी वैल्यू आ जाती है zero point zero, zero point zero seven zero six eight आ जाता है। ये आपका मीटर स्क्वायर में आ गया, ठीक है, ये आपका मीटर स्क्वायर में आ गया। फिर बाद में डी टू कितना दिया है, डी टू ट्वेंटी सेंटीमीटर दिया है, तो इसका A two area pi by four zero point two zero आ जाएगा। ट्वेंटी सेंटीमीटर है तो यहाँ मीटर में लिख दिया है, तो यहाँ पे भी वैसे ही कर लेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, पॉइंट टू का स्क्वायर करो, मल्टीप्लिकेशन शिफ्ट ई एक्स पी करोगे तो आपकी जो वैल्यू आ रही है डिवाइड बाई फोर कर देना है, तो आपकी वैल्यू कितनी आ गई, zero point zero three one four, zero point zero three one four metre square, ये आ गई वैल्यू, ठीक है, ये वैल्यू आपके सामने आ गई, ओके। फिर उसके बाद से आपको क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन को हम ध्यान से पढ़े। क्वेश्चन में बोला है throat is laid with its axis horizontal, इसका एक्सिस क्या हॉरिजॉन्टल है। And is use to measure the flow of water, जो वाटर का फ्लो है वो मेजर करना है। Pressure difference is H between inlet and throat, inlet और थ्रोट के बीच का जो प्रेशर एच बोला है वो एच दे दिया है, तो लिख लेंगे एच की वैल्यू कितना दिया है 2.52 मीटर, ये दे दिया है वाटर का। और उसका कोफिशिएंट जो सी एज्यूम करना है वो कितना बोला है 0.98, ये वैल्यू भी दे दिया है, ठीक है। और इसमें जो जी आता है वो भी हमें पता है 9.81 होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। अब डायरेक्ट Discharge का फॉर्मूला आपने याद कर लेना, Discharge का फॉर्मूला क्या है, C into A one into A two upon A one square minus A two square का रूट में, और इधर ऊपर रूट में टू जी एच है, बस इतना ही तो है। डायरेक्ट वैल्यू पुट कर दो, सारी वैल्यू फटाफट पुट कर देते हैं। देखिए ये zero point nine eight into zero point zero seven zero six, क्योंकि सब दिया हुआ value, and zero point zero three one four divide by under root में zero point zero seven zero six का square minus zero point zero three one four का स्क्वायर, और यहाँ पर रूट में ऊपर टू जी एच है तो two into nine point eight one और एच की वैल्यू टू पॉइंट फाइव टू दिया हुआ है। ये सारी वैल्यू कैलकुलेट कर लो। ऊपर की वैल्यू देखो, ये पहले मल्टीप्लिकेशन करोगे ये इतना, ठीक है, तो कितना आ जा रहा है two point one seven two into ten power minus three आ जाएगा। कैलकुलेट करके देखिए, मैं आपको कैलकुलेट करके भी बता देता हूँ। इंटू पॉइंट नाइन एट, फिर इंटू करोगे point zero seven zero six, point zero seven zero six कर लो, ठीक है। फिर बाद में मल्टीप्लिकेशन करके zero point zero three one four कर लो और फिर इक्वल कर लो, आ गया two point one seven three six है, तो यहाँ पे थ्री कर लो, थ्री सिक्स है तो थ्री फोर कर सकते हो, ठीक है। Into ten power minus three है, और इसका जब रूट में करोगे, इसका जो रूट वाला है तो two point nine eight into two into nine point eight one से मल्टीप्लिकेशन करोगे, फिर टू पॉइंट फाइव टू से, फिर बाद में रूट निकाल लोगे तो आपकी वैल्यू आ जाएगी सेवन पॉइंट जीरो थ्री, ये सेवन पॉइंट जीरो थ्री आ जाएगा। और डिवाइड बाई इसको जब सॉल्व करोगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी zero point zero six three two. कैलसी ऑपरेट करने आपको आना चाहिए। फिर उसके बाद से ऊपर का मल्टीप्लिकेशन कर दो, डिवाइड कर दो नीचे वाला, तो आपकी वैल्यू आ जाएगी zero point two four one metre cube per second. ये Discharge का यूनिट भी याद करना। अब ये जो मीटर क्यूब है उसको लीटर में कन्वर्ट करना है तो थाउजेंड से मल्टीप्लिकेशन कर दो, और लीटर को मीटर क्यूब में करना होता है तो थाउजेंड डिवाइड कर देते हैं, तो डिवाइड इसमें मल्टीप्लिकेशन कर दोगे तो two forty one litre per second आ गया। Discharge की वैल्यू ये आ गई कैलकुलेट करके। तो इस तरीके से जब भी हम सॉल्व करेंगे तो हमें हमारी वैल्यू कैलकुलेट होके आ जाएगी जो कुछ भी पूछा है।
पूछा गया था क्वेश्चन में, अगर ध्यान से देखोगे तो कैलकुलेट द Discharge, तो Discharge हमने कैलकुलेट कर लिया। तो इस तरीके से कैलकुलेट करेंगे, आसानी से कैलकुलेट हो जाएगा। देखिए ये सारा वैल्यू मैंने कैलकुलेट कर दिया, स्मॉल में दिख रहा है, थोड़ा सा बिगर करके देख सकते हैं, ठीक है। आप इसको चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, एक एक पॉइंट का स्क्रीनशॉट ले लो। यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेके फिर बाद में दोबारा एक बार लिखो। देखो खुद से जब तक लिखोगे नहीं ना तब तक नहीं आएगा। लिख कर रखो, फिर बाद में दूसरी बार जब देखोगे ना तो एकदम आसानी से समझ में आ जाएगा। कुछ है नहीं, बस आपको थोड़ा सा मेहनत करनी है, आसानी से ये सॉल्व हो जाएगा। तो देखते रहिए और वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करिए, लाइक करिए और कमेंट करिए। जो भी आपको इसमें डाउट हो तो कमेंट ज़रूर करके बताइए। देखिए अभी मैं अपलोड कर रहा हूँ तो अभी अगर आप कमेंट करते हैं तो शायद मैं देख लूँगा और आपके जो भी क्वेश्चंस होंगे उसके डाउट को क्लियर कर दूँगा। तो इस प्रकार से आपको कोई भी प्रकार की डाउट हो तो मेरे व्हाट्सअप नंबर, मेरे चैनल के अबाउट में जाओगे तो मेरा व्हाट्सअप नंबर है, उस पर व्हाट्सअप कर सकते हो। मैं आपके जब भी मुझे समय होगा तो मैं ज़रूर आपका जो प्रॉब्लम है उसको सोल्यूशन प्रोवाइड करूँगा। तो देखते रहिए और अपने आप को बेस्ट बनाते रहिए और सेफ रहिए। Thank you for watching this video.